नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे तुर्की के बारे में। रात में भैया लाइव था जॉब एडवाइस ASHOK L.L.B channel पे, तो आप लोगों में से कुछ के क्वेश्चन थे, सर तुर्की तुर्की का जॉब नहीं आता क्या? भैया लो तुर्की का जॉब, बाकायदा इंटरव्यू है, आप चाहो तो दे सकते हो। तुर्की कम्पनी में जॉब मिलेगा, इंटरव्यू यहाँ पे शुरू है, सैलरी मिलेगी साठ हजार रुपये, जी हाँ, और तुरंत मिलेगा वर्क परमिट वीजा, पासपोर्ट में लग के जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है। तो इससे रिलेटेड हम बहुत सारी बातें बात करेंगे, कहाँ इंटरव्यू होगा, कैसे होगा, कितना पैसा वगैरह सब कुछ इसमें। अगर आप तुर्की जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके काम का हो सकता है। अगर आप तुर्की जाना चाहते हैं तो थोड़ी भैया नई अपडेट आपको थोड़ा पता होना जरूरी है तुर्की के बारे में। तो दिख रहा होगा ये तुर्की है भैया, है ना, ये तुर्की है, इस्तांबुल, ये अंकारा राजधानी है तुर्की की। जी हाँ, तुर्किया की राजधानी अंकारा है, नजदीक में जॉर्जिया पड़ता है, अजरबैजान पड़ता है, सीरिया के बॉर्डर लगता है भैया, लेबनान यहाँ पे इधर है, और इसराइल यहाँ से थोड़ा दूर है, ये इधर जॉर्डन कुवैत वगैरह यहाँ पे है, ये इधर सागर आ जाता है, नजदीक में बुल्गारिया की सीमा भी लगता है भैया, यूरोप की, समुद्र पार करके ग्रीस की सीमा भी लगती है। तो ये नक्शा मैंने बताया है। सबसे बड़ी बात यह कि वर्ल्ड का सबसे एक पहला एक ऐसा मुस्लिम देश है जो मुस्लिम देश होते हुए भी धर्मनिरपेक्ष कंट्री है। धर्म धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये होता है कि सभी धर्मों की आज़ादी, सभी धर्मों का मान सम्मान यहाँ पे किया जाता है। बाकी जैसे प्योर मुस्लिम कंट्री है तो वहां पे ऐसा नहीं होता है। तो ये पहला ऐसा धर्म ऐसा धर्मनिरपेक्ष कंट्री माना गया है। एशिया और यूरोप के बीच में ये देश है। अच्छी बात यह देख सकते हैं इधर के जो दे, देश है ना, ये भैया एशिया कंट्री में आते हैं ना, और ऊपर के जो है ना ये आते हैं रोम, रोमानिया, यूरोप के कंट्री में। यूरोप साइड में तो देख सकते हैं बीच में होना होना ये। तो ऐसा एक तुर्की देश है जो एशिया की सीमा भी लगती है और यूरोप की सीमा भी लगती है। तो इसीलिए लोग ज्यादा तुर्की जाना चाहते हैं कि भैया तुर्की पहुंच गए तो वहां से यूरोप हम जा सकें। नब्बे मिलियन की जनसंख्या भाई साहब, तो जनसंख्या अच्छी खासी है यहाँ पे। राजधानी इसकी अंकारा है और आपका पासपोर्ट में वीजा स्टंप होता है, चाहे आप विजिट वीजा लो चाहे आप परमिट वीजा लो, दोनों वीजा पासपोर्ट में लगेंगे। समय की बात करें तो एक महीने से दो तीन महीने तक का इसमें वीजा प्रोसेसिंग में टाइम लग जाता है। तनख्वाह की बात करें तो भैया पचास साठ चालीस पचास साठ हजार रुपये आप आराम से यहाँ पे कमा सकते हैं। और यहाँ की जो करेंसी है ना वो लीरा बोला जाता है, लीरा जो अभी बहुत डाउन हो चुकी है इंडिया का, वहाँ की एक लीरा का इंडिया का दो तीन रुपए बनता है, पहले भैया चालीस पचास रुपए बनते थे, इतना डाउन हो चुका है पिछले दो सालों में। आसान वीजा प्रोसेस यहाँ का है और कोई भी अप्लाई कर सकता है भाई साहब, अनपढ़ आदमी, पढ़ा लिखा, कोई भी जो जो लोग जाना चाहते हैं कोई भी यहाँ पे आसानी से अप्लाई कर सकता है। हालांकि आप ये मत देखना कि लीरा तो भैया एक के दो रुपए बनते हैं तो इतनी तनख्वाह कैसे, तनख्वाह आपको डॉलर में मिलेगी। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं जॉब की। तो आपको दिख रहा होगा भैया चिकन फैक्ट्री में इजराइल तुर्किया में जॉब है। जी हाँ, तुर्की जाने के लिए सुनहरा मौका है भाई। इस्तांबुल तुर्की को अपने चिकन फैक्ट्री में काम करने के लिए भारी मात्रा में आवश्यकता है। क्लाइंट जूम इंटरव्यू होगा आपका सत्रह दो दो हजार चौबीस को ऑफिस में। जी हाँ, चिकन फैक्ट्री में हेल्पर है। तनख्वाह देख लो भैया चौबीस हजार से पच्चीस हजार लीरा प्लस रहना खाना। इंडियन करेंसी चौसठ हजार से अड़सठ हजार यानी साठ से सत्तर हजार रुपए तनख्वाह आप इसमें मान सकते हैं। वर्क एम्प्लॉयमेंट वर्क परमिट आपको वीजा मिलेगा। उम्र है भैया बीस से छत्तीस साल तक। जी हाँ, छब्बीस दिन आपकी ड्यूटी रहेगी, नौ घंटे ड्यूटी, आठ प्लस एक घंटे। नोट डॉक्यूमेंट आपको ऑफिस में जमा कराना होगा। इसका जूम पे इंटरव्यू होगा आपका, कंपनी का क्लाइंट है वो जूम पे इंटरव्यू लेगा। जूम में एक साथ में लोग जुड़ जाते हैं बहुत सारे, समझ गए होंगे। वर्क परमिट वीजा मिलेगा भाई साहब, समझ गए आपको ये। तो इसमें अगर आप इंटरेस्टेड हैं जाने के लिए तो आपको करना कुछ नहीं है। आपकी जो किताब है ना उसमें चौदह सौ सात नंबर एक मैन पावर ऑफिस है राजस्थान सीकर के अंदर। राजस्थान सीकर में चौदह सौ सात नंबर आप ये बुक को ओपन करोगे, इस ओपन बुक में 1407 नंबर सीरियल के आगे जो एड्रेस है उस एड्रेस पे आप जाके कांटेक्ट कर सकते हैं। इसमें हिंदू मुस्लिम का कोई चक्कर नहीं है, कोई भी अप्लाई कर सकता है। समझ गए बात को? और जिनके पास पुरानी बुक है ये, उनको आप मुझे व्हाट्सअप कर लीजिएगा, मैं आपको व्हाट्सअप पे ये एड्रेस आपको सेंड कर दूंगा। ये बात क्लियर हो गई। अब थोड़ी बातें और समझ लो भैया। ये है, देख सकते हैं तुर्किया का वीजा, तुर्की कंट्री का ऐसा वीजा आपकी पासपोर्ट में लगेगा। यहाँ पे आपकी डिटेल आती है, आपका फोटो लगेगा, पासपोर्ट के अंदर लगेगा वर्क परमिट वीजा। सबसे अच्छी बड़ी अच्छी बात यह है, तो ये आपके लिए। दूसरी बात ये ऑफर लेटर है भाई साहब, है ना, तिरुपति का तुर्की ऐसा कुछ कोई कंपनी का है। ये ऑफर लेटर मुझे बंदे ने एक डाला था। सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ पे बंदे की डिटेल आई थी, इसमें तनख्वाह देख लो हेल्पर में, ठीक है जी, 800 यूएसडी डॉलर हेल्पर में इसमें तनख्वाह बताई गई है तुर्की का, टू दो साल का वर्क परमिट वीजा है। ये ऑफर लेटर आपको भी कोई भी दे सकता है, लेकिन ये ऑफर लेटर फेक है, एडिट किया गया ऑफर लेटर है, साफ साफ इसमें दिख रहा है। बंदे से मेरी बात हुई, दिल्ली का, दिल्ली के नजदीक का बंदा था, तो मैं बोला यार आप तो दिल्ली में बहुत सारी ऑफिस है, यहाँ अप्लाई कर लेते। बोला सर यहाँ पे, और उसने अच्छी बात यह कि बड़ी बड़ी ऑफिसों के नाम बताए मुझे, जिनमें ये बहुत सारे मैन पावर ऑफिस वाले खुद उनसे काम करवाते हैं। बोला सर वहां पे दिक्कत ये दो दिक्कत आई। मैं बोला क्या आई? बोला एक तो वो मेरे से पैसा बहुत ज्यादा मांग रहे थे, और दूसरी बात तनख्वाह वो कम दे रहे थे। आप गौर से सुनना बात। तो मैं बोला अच्छा जी। फिर मैंने सोशल मीडिया एक जानकार बंदा था उसके द्वारा कॉन्टेक्ट किया, यूपी में साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर बंदे से पड़ रहा था, वहां वो पहुंचा है ना, और वहां पे तीस हजार रुपये जमा करवाए और इसको ये ऑफर लेटर दिया गया। मैं बोला भाई एक बात बताओ, जो एजेंट है उसकी तुर्की में खुद की कंपनी है कि चलो आपको मैं डबल तनख्वाह दे देता हूं। यानी भारत की जो बेस्ट ऑफिस है जिनसे पूरा देश काम करता है उनको छोड़ दिया, क्योंकि वो पैसा ज्यादा मांग रहे थे, तनख्वाह कम दे रहे थे। यानी आप लोगों की ये कमजोरी है भाई साहब कि आपको पैसा आपको ज्यादा लग रहा है, तनख्वाह आपको कम लग रही है। एक बंदा पैसा बहुत कम ले रहा है, तनख्वाह ज्यादा दे रहा है, आप उधर भागोगे। अरे उसमें साइड इफेक्ट क्या है वो तो देख लो। अब इसके साइड इफेक्ट ये है कि इसने तीस हजार ही दिए हैं। मैं बोला भाई पैसा वापस ले ले, इसको तीन महीने का टाइम दिया गया था, तीन महीने में बोला तुझे फ्लाइट करवा दूंगा, अभी तो इसको ऑफर लेटर दिया गया है सिर्फ तीन महीने में एडिट किया ऑफर लेटर मिला है। तो ऐसी चीजों से बचने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है भैया। मैन पावर बहुत सारे हैं तुर्की के लिए, ये तो जल्दबाजी में क्या है कि इसका इंटरव्यू है दो तीन दिन के बाद में, तो जल्दबाजी में वीडियो बना रहा हूं। बाकी आप तुर्की अगर जाना चाहते हैं तो एड्रेस आपको मिल सकते हैं, दिल्ली बॉम्बे अलग अलग जगह पे, ऐसी कोई बात नहीं है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।